हमारे भाग्य में जो भी लिखा है दोस्तों वो हमसे कोई भी नहीं छीन सकता, लेकिन अगर हमें अपने इष्ट देव पर भरोसा है तो फिर हमको वो भी मिल सकता है जो हमारे भाग्य में नहीं लिखा। नमस्कार दोस्तों, मैं ज्योतिष आचार्य Sachin kukreti आपका अपने चैनल नीलकंठ ज्योतिष में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज का ये ज्योतिष का कार्यक्रम मेष राशि वाले व्यक्तियों के लिए बहुत ज्यादा खास है। दोस्तों, जैसे कि आपने थंबनेल में स्वयं देख लिया होगा, आज हम जानेंगे ये वर्ष 2023 चल रहा है, जून 2023 से लेकर दिसंबर 2023, ये 7 महीने, 7 महीने की 7 महत्वपूर्ण भविष्यवाणी के बारे में चर्चा करेंगे कि मेष राशि के जीवन में नवग्रह आपको क्या फल दे सकते हैं इन 7 महीने में, कौन सी मुख्य 7 भविष्यवाणी है जो आपकी राशि के अनुसार हो सकती है। अब वो क्या है, आपके करियर को लेकर है, आपकी पढ़ाई को लेकर, आपकी लव लाइफ को लेकर, आपकी मैरिड लाइफ को लेकर है, आपके हेल्थ को लेकर, आपकी वेल्थ को लेकर। जानेंगे कि जून 2023 से दिसंबर 2023 क्या होने वाला है नवग्रहों के अनुसार। यह कार्यक्रम जन्म की राशि चंद्र राशि पर आधारित है दोस्तों, और अगर आप मुझसे परामर्श लेना चाहते हैं तो सिर्फ चैनल के और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नंबर है, जो भी आपके कमेंट्स में आपको रिप्लाई करते हैं वो स्कैम होते हैं, पहले चेक कीजिएगा। चलिए आप करते हैं शुरुआत, आपको बहुत ध्यान से सुनना होगा। जब जून का महीना शुरू होगा तो आपकी राशि से, मेष राशि से नवग्रह की स्थिति कुछ इस प्रकार से रहेगी जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं। फर्स्ट हाउस में आपके विराजमान है राहु, गुरु और बुध। आपके सेकंड हाउस में है सूर्यदेव, आपके फोर्थ हाउस में है मंगल के साथ में शुक्र, आपके सेवंथ हाउस में है केतु, तो आपके 11th house में है शनिदेव। सबसे पहली भविष्यवाणी दोस्तों यह है कि जून, जुलाई, अगस्त विद्यार्थियों के लिए काफी ज्यादा अच्छा रहने वाला रहेगा। वो क्यों, ये भी जानिए। आपके राशि के मालिक कौन है? सेनापति मंगल ग्रह। मंगल ग्रह फोर्थ हाउस में है, फिर फिफ्थ हाउस में ट्रांजिट करेंगे सूर्य के घर में और बहुत अच्छे रहेंगे। यानी कि कोई भी एडमिशन है, फिर सूर्यदेव भी थर्ड हाउस में, फोर्थ हाउस में, फिफ्थ हाउस में ट्रांजिट करेंगे। यानी कि अगर आप कोई भी एडमिशन लेना चाहते हैं या फिर कोई भी फॉर्म फिल करना चाहते हैं गवर्नमेंट का, या कुछ भी आप करना चाहते हैं, पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, एजुकेशन में कोई भी बदलाव लाना चाहते हैं, तो जून, जुलाई, अगस्त आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन सितंबर और अक्टूबर का महीना उतना ज्यादा अच्छा नहीं रहेगा विद्यार्थियों के लिए पढ़ाई को लेकर, उससे पहले पहले तो बहुत अच्छा रहेगा। वहीं दूसरी भविष्यवाणी दोस्तों यह है कि देवगुरु बृहस्पति जून से लेकर दिसंबर तक आपके फर्स्ट हाउस में रहेंगे, यानी कि मेष राशि में रहेंगे। लेकिन अक्टूबर तक गुरु चंडाल दोष है, अक्टूबर तक राहु और गुरु का गुरु चंडाल दोष रहेगा 23 अक्टूबर तक। यानी कि सबसे पहले तो गुरु जब फर्स्ट हाउस में होते हैं तो ज्ञान को बढ़ा देते हैं, मान सम्मान को बढ़ा देते हैं। लेकिन राहु के साथ में बैठे हुए हैं जो कि कहीं ना कहीं आपको कंफ्यूज भी रखते हैं, यानी कि जल्दबाजी के चक्कर में आप कोई नुकसान ना कर बैठे, इसका विशेष ध्यान रखिएगा, क्योंकि आपकी राशि के ऊपर है राहु भी और जुपिटर भी।
यानी कि जल्दबाजी आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है, जल्दबाजी बिल्कुल भी नहीं करनी है। चाहे आप कोई ट्रांजैक्शन करते हैं, चाहे फिर आप कुछ भी करते हैं, चाहे कोई मीटिंग अटेंड करते हैं, चाहे फिर किसी से मिलते हैं, चाहे कुछ भी, ये जरूर आपको विशेष ध्यान देना है। लेकिन अक्टूबर के बाद धार्मिक कार्य कह लीजिए, या फिर आपका मैनेजमेंट कह लीजिए, या फिर आपकी काउंसलिंग कह लीजिए, या फिर आपका वर्क कह लीजिए, राहु जब गुरु से निकलेंगे तो फिर आपका जो मान सम्मान है उसमें वृद्धि देखी जाएगी। तीसरी महत्वपूर्ण भविष्यवाणी दोस्तों यह है कि 23 अक्टूबर से पहले पहले और जून से लगाकर आपको अपनी मैरिड लाइफ पर थोड़ा सा ध्यान रखकर चलना होगा। ध्यान रखकर इसका मतलब कि सेवंथ हाउस में जब केतु होते हैं तो ये अनसेटिस्फैक्शन देते हैं। राहु भी हैं फर्स्ट हाउस में, यानी कि डाउट्स, शंका, कंफ्यूजन, छोटी छोटी बातों पे इरिटेशंस, अनसेटिस्फैक्शंस, ये केतु ग्रह दे सकते हैं। लेकिन 23 अक्टूबर के बाद आपकी जो मैरिड लाइफ है, या फिर मैरिड लाइफ से रिलेटेड जो परेशानियां हैं, या फिर कहीं ना कहीं तालमेल में जो कमी है, वो 23 अक्टूबर के बाद सही होती हुई अवश्य देखी जाएगी बिल्कुल। और चौथी भविष्यवाणी यह है कि 20 अगस्त से लेकर सितंबर तक आपको अपने हेल्थ से रिलेटेड थोड़ा ध्यान रखना होगा कहीं ना कहीं, क्योंकि मंगल ग्रह सिक्स्थ हाउस में ट्रांजिट कर रहे होंगे और 14 सितंबर के बाद सूर्य ग्रह भी सिक्स्थ हाउस में ट्रांजिट करेंगे। यानी कि सितंबर का महीना खासकर ऐसा रहेगा जहां आपको अपने स्टमक से रिलेटेड कोई भी गाड़ी चलाते हैं तो आप थोड़ा ध्यान रख के चलाइएगा, विशेष खाने पीने पे, डाइजेशन पे आपको ध्यान रखकर चलना होगा उस टाइम पीरियड पर, ये महत्वपूर्ण आप ध्यान रखिएगा। और पांचवी भविष्यवाणी दोस्तों ये है, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर जो भी व्यक्ति लव रिलेशन में चल रहे हैं, विशेष सितंबर खासकर 14 सितंबर के बाद, 14 सितंबर के बाद अक्टूबर और नवंबर सूर्य ग्रह सिक्स्थ हाउस में होंगे, फिर नीच के होंगे और फिर एट्थ हाउस में ट्रांजिट करेंगे। ये आपके लव रिलेशन में परेशानी या फिर आपको दुख दर्द या फिर दोनों की आपस में लव रिलेशन में परेशानियां क्रिएट कर सकता है। छोटी छोटी बातों पर आपको गुस्सा ना आ जाए या फिर कुछ टाइम के लिए ब्रेकअप ना हो जाए, कुछ टाइम के लिए बातचीत बंद ना हो जाए। 14 सितंबर के बाद ये दिखाई दे रहा है, यानी कि आपको आपस में अंडरस्टैंडिंग को बहुत अच्छा बना के चलना होगा उस टाइम पीरियड पे, क्योंकि सूर्य ग्रह पंचम स्थान के मालिक हैं और 6th, 7th, 8th में ट्रांजिट कर रहे होंगे। और छठी भविष्यवाणी यह है कि अगस्त से लेकर नवंबर तक नौकरी मिलने की संभावना या फिर करियर में अचीवमेंट्स या फिर करियर में कुछ ग्रोथ या फिर प्रमोशन होने की संभावना काफी अच्छी है अगस्त से। क्यों? क्योंकि सूर्य ग्रह फिफ्थ हाउस में आएंगे, फोर्थ हाउस फिफ्थ हाउस में आएंगे, देवगुरु बृहस्पति राहु से निकल जाएंगे अक्टूबर में, शनिदेव आपके 11th house में, डिजायर्स हाउस में बैठे हुए हैं जो कि अच्छे हैं, जो कि आपके 10th house के लॉर्ड होकर 11th house में बैठकर पंचम भाव को देख रहे हैं।
यानी कि निश्चित ये सत्य है कि अगस्त से नवंबर में आपके करियर में बहुत अच्छा पॉजिटिव चेंज होकर रहेगा। आप एफर्ट्स डालिए। और जिनके पास नौकरी नहीं है, नौकरी मिलने की संभावना भी इस टाइम पीरियड पर बहुत अच्छी रहेगी। क्योंकि दोस्तों आपने देखा होगा कि जो ग्रहों का गोचर होता है ना, आपकी जन्म कुंडली एक अलग है, आपकी कुंडली में काफी सारे राज छुपे हैं कि आपका करियर कैसा है, लव लाइफ कैसी है, मैरिड लाइफ कैसी है, हेल्थ कैसी है। लेकिन ग्रहों का जो गोचर होता है ना, ट्रांजिट, ये बहुत प्रभाव डालता है हमारे जीवन पे। ठीक है, तो वो टाइम पीरियड आपके करियर को लेकर बहुत अच्छा रहेगा। और एक बात और कहना चाहता हूं आपको, शनि और गुरु की दृष्टि, ये लास्ट भविष्यवाणी सातवीं, शनि और गुरु की दृष्टि आपके पंचम भाव पे पड़ रही है। जो मैरिड हैं और जो संतान की प्लानिंग कर रहे हैं उनके लिए बहुत अच्छा है, और खासकर अक्टूबर से दिसंबर बहुत ज्यादा अच्छा रहेगा। कंसीव होने की संभावना, पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा अच्छी है, क्योंकि शनि और गुरु जब दोनों प्लेनेट पंचम फिफ्थ हाउस में एस्पेक्ट देते हैं, यानी कि दृष्टि डालते हैं, तो बहुत अच्छा योग बन जाता है संतान का। तो संतान के योग अच्छे हैं। बस आप अगर फैमिली प्लानिंग कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत ही जबरदस्त योग उस टाइम पीरियड पे रहेंगे, आप कोशिश कीजिए। ये बताया मैंने 7 महीने के साथ भविष्यवाणी किस किस टॉपिक पर हो सकती है राशि के अनुसार। क्या उपाय करने चाहिए आपको? रोजाना मंगल ग्रह का बीज मंत्र करें, ओम क्राम क्रीम क्रोम सभौमाय नमः। हनुमान चालीसा का पाठ करें डेली, ओम नमः शिवाय का जाप करें 108 बार डेली, और उगते हुए सूर्य को अर्घ दीजिए, बहुत अच्छा रहेगा। कैसे लगी आपको वीडियो? लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बने रहेगा हमारे साथ में। धन्यवाद।